दोस्तों रुष्कार स्वागत है आप सभी का आपी की चैनल उशा की किरन में दोस्तों आज हम बात करेंगे Tata Motors की हाली में नई गाड़ी को लॉंच किया गया है आज हम बात करेंगे Tata Ultra T18 के बारे में और इस वीडियो के अंदर दोस्तों हम इस गाड़ी के तमाम सारे फीचर्स आपको बताएंगे क्योंकि कमपनी ने अपनी इस गाड़ी को बहतरीन फीचर्स के साथ में लॉंच किया है तो दोस्तों गर हम गाड़ी के ग्रोश विकल बेट की बात करें तो ये गाड़ी आती है 20 फिट डेकलेंट वाली ये गाड़ी है इसको आप 20 फिट, 22 फिट और 24 फिट तीन तरह के डेकलेंट अप्शंस में आप इसको पर्चेच कर सकते हैं अब दोस्तों बात करते हैं टाटा अल्टरा के फ्रंट में जो केबिन है इसका जो अल्टरा केबिन है इसकी खूल सूरतीगी तो आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको काफी सांदार बोल्ड लेटर के अंदर टाटा की ब्रांडिंग मिल रही है जो की क्रोम फिनिस के साथ में है टाटा का बड़ा लोगो है और इस साइड में आप देखते हैं तो अल्टरा की ब्रांडिंग है और यहाँ पर सामने की साइड में आपको पूरा जो है यह क्रोम फ्रिस दिया है जिससे की गाड़े का फ्रंट फेशिया काफी इनाइस होता है यानि कि आपको यहाँ पर अच्छी काशी रोड प्रजस देखने के लिए मिलती है इस साइड में आप देखेंगे तो T18 की ब्रांडिंग है इसके अंदर जो यह बंपर दिया है पूरा यहाँ पर इस्टील मेट्रियल का बंपर दिया है इसको 3 पीस के साथ में कंपनी के दुआरा यहाँ पर दिया गया है जिससे कि आपकी कहीं न कहीं maintenance cost वो भी कम होती है क्योंकि सबोज करिये अगर आपका एक हिसा कहीं touch होता है तो आपको एक ही पीस को change करना होता है जिससे कि आपकी maintenance cost काफी कम होती है नीचे की साइड में सेफटी के लिए आपको यहाँ पर एक bumper और दिया है यहाँ पर आपका टो करने का होको गया और यहाँ पर आप देख रहे हैं इस साइड में आपको यहाँ पर fog lamp बगरा दिये गए है reflector है dual chamber आपको यहाँ पर काफी बड़े headlight दिये है जो कि halogen based रहेंगे और यहीं पर आपका parking light और indicator वगरा को दिया है तो दोस्तों अगर हम front से देखते हैं तो गाड़ी का जो है हमें front fascia काफी खूबसरोत यहाँ पर दिखाई देता है और आपकी safety के लिए आप देख पा रहे है driving visibility की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको काफी बड़ी जो है इसके अंदर wind seal प्रवाइट की गई है जिससे कि आप पूरा view देख सकते है रोड को पर गाड़ी चलाते समय और यहाँ पर दोस्तों इसको clean करने के लिए दो wiper मिलेंगे water jet के साथ में और उपर जो आप देख रहे हैं यहाँ पर proximity mirror जिससे कि आप blind spot जो है उनको भी देख पाते हैं क्योंकि गाड़ी चलाने के दौरा आपको पता नहीं होता है कि आगे कौन सा गड़ा है या कुछ और बस्तू रखी हुई है तो उसके लिए यहाँ पर आपको इसके अंदर blind spot को देखने के लिए mirror भी दिया है और अगर हम दोस्तों side से देखें यहाँ पर तो आप देखेंगे दोनों साइड में आपको इसके अंदर काफी बड़े बड़े जो है इसके अंदर टायर दिये गए है फिलाल आप देख सकते हैं ब्रेजिस्टोन के टायर है दोस्तों पिच्चान में बटा नबवे आर्टवन्टी यानि कि आपको 20 इंची की यहाँ पर बड़े टायर गाड़ी के साथ में प्रोवाइट किये गए है गाड़ी की हाइट काफी अच्छी है साइड में भी आपको टर्न इंडिकेटर दिये गए हैं यहाँ पर भी आप देख रहे हैं आपको रिफ्लेक्टर मिलेंगे दोस्तों कहने का मतलब यह है कि आपकी विजिबिलिटी और आपकी ड्राइविंग को यहाँ पर काफी सेफेस्ट बनाया गया गाड़ ट्रैफेक को पता चलता है क्योंकि यहाँ पर यहाँ रेड लाइट है कि आपके आपकी ड्रॉपन के ड्रेफी पर चड़ना के अंदरक किया है मैं उपर चड़के आपको दिखाता हूँ, उपर चड़ना कितना आसान है, हमें यहाँ पर दोनाई साइड में grab handle दिये है, एक इस साइड में और एक इस साइड में, और आसानी से जो है मैं यहाँ पर entry ले पाता हूँ, driver का चड़ना भी काफी comfortable है क्योंकि दोनाई साइड में आपको यहाँ पर grab handle प्रवाइड किये गए है, driver side के दोर के ओपर भी आपको पानी के बाटल रखने के लिए जगह है, document holder है, music system का speaker लगाने के लिए specific जगह है, और driver जो है काफी comfortably यहाँ पर चड़ पाता है, तो दोस्तों गाड़ी के अंदर आना और गाड़ी से उतरना काफी powerful है, जिससे कि आप traffic में आसानी से निकल जाते हैं, और अगर हम dashboard की बात करें दोस्तों तो आप देखेंगे, यहाँ पर आपको काफी जो है, व्यवस्तित तरीके से सारी ही चीज़ों को provide किया है, आपको यहाँ पर Tata का music system भी provide किया गया है, जिससे कि अगर आप कभी बोर हो रहे हैं तो आप यहाँ पर music का आनद ले सकते हैं, Bluetooth कनेक्ट करके भी आनद ले सकते हैं, रेडियो है, FM है, इन सारी चीज़ों को आप यहाँ पर connect करके आनद ले सकते हैं, साथी दोस्तों आपको यहाँ पर काफी और बटन के लिए space provide किया गया है, ब्लोर आपको य साइट से चढ़ना चाहें, या उस साइट से चढ़ना चाहें, इधर आना चाहें वो आप आसानी से कर सकते हैं, ऐसी चीज़ों का फाइदा दोस्तों आपको जब होता है, जब आप अपनी गाड़ी को किसी दीवाल के किनारे पार कर देते हैं, और आपका यह वाला डूर open बटन करना मुश्किल होता है तो आप यहां से भी बाहर निकल सकते हैं साथ ही दोस्तों आपको यहां पर बटन को प्रेस करेंगे और आप निकटतम किसी भी टाटा मोटर के सर्विस से आसानी से जूर सकते हैं क्योंकि गाडियों के साथ आपको यहां पर टैलीमेट्च जैसी features provide किया गया है आपको यहांपर जो हए इसके दर глаза provide किया गया है यहांपर भी आपको looks दिया गया है यानि कि आपको यहांपर स्ट्रेज के हिसाब से काफी साथ regard रखने के लिए space जो है वो provide कि या और आप देखेंगे यहांपर आपको mobile को charge करने के लिए fast USB charger दिया है यहीं पर आपका cigarette lighter है तो हर तरह की सुईदा का खयाल Tata T18 के अंदर company ने provide किया गया है यहाँ पर आप देखेंगे cabin light है white color की और दोने ही साइड में आपको sun visor है यहाँ पर भी उपर आपको कुछ space मिलता है बीच वाले आपको grab handle दिया गया है जिससे कि आपकी riding comfort यहाँ पर काफी easy हो जाता है driver के साथ साथ दो लोगों के बैठने की विवस्ता आपको यहाँ पर और मिलती है यह आपकी approach के अंदर यहाँ पर इसका parking brake lever है यहीं पर आपको कुछ सामान वगरा रखने के लिए और space है, पानी की बाटल वगरा रख सकते हैं तो दोस्तों काफी सारे features हैं अगर मैं गिनाने जाओं एक एक चीज़ को तो काफी लंबा वीडियो हो जाएगा अब हम बात करते हैं इसके steering comfort की तो आप देखेंगे इसके अंदर जो है आपको यहाँ पर tilt and telescopic जो है इसके अंदर steering provide किया है जिससे कि आप अपनी कद काटी के अंसार इसको adjust करके आसानी से अपनी driving को आप अंजाम दे पाते हैं तो यह है इसका tilt steering और अब बात करते हैं दोस्तों इस गाड़ी के हम सबसे खास feature की जिसके अंदर आपको गाड़ी चलाने के दौरान तमाम सारी information सो होती रहती है यहाँ पर दोस्तों आपके लिए दिया गया है काफी बड़ा इसके अंदर जो है information display जिसके अंदर बहुत सारी information दोस्तों आपको यहाँ पर सो होती रहती है साथी दोस्तों आपको यहाँ पर gear shift advisor जैसे features मिलते हैं जिससे कि आप अपनी गाड़ी से बहतर fuel efficiency प्राक्ट कर पाते हैं और दोस्तों आपकी गाड़ी का fuel economy और बढ़ाने के लिए यहाँ पर आपको eco mode यानि कि आपको light और heavy mode भी दिये गए जिससे कि आप अपनी गाड़ी को कभी खाली लेकर आ रहे हैं आपकी गाड़ी के अंदर load नहीं है तो आप light mode operate करके गाड़ी को चलाएंगे तो आपको उसके according fuel efficiency मिलेगी heavy mode में है तो आपको heavy mode यानि कि आप अपनी जरूरत के हिसाब से आप अपनी गाड़ी को यहाँ पर run कर सकते हैं cable shift mechanism के साथ में आने वाले इसके gear को operate करना भी काफी आसान होता है जिससे कि आपको fatigue place यहाँ पर driving comfort देखने के लिए मिलता है इन गाड़ियों को आप sleeper cabin के साथ में भी ले सकते हैं और day cab के साथ में भी ले सकते हैं आप अपने जरूरत और application के अंसार इन गाड़ियों का चुनाव कर सकते हैं काफी लंबी जो है आपको इसकंदर sleeper birth प्रुवाइट की गई है साथ ही दोस्तों आपको पीछे की side में यहाँ पर इसकंदर window भी दिया गया है जिसना रौसनी और हवा का भी आनल ले सकते हैं अब दोस्तों हम driver के comfort की और बात करें तो सारी चीज आपके जो है यहाँ पर पहुच में प्रुवाइट की गई है हाला कि दोस्तों आप इस जीट को आगे और पीछे move कर सकते हैं साथ ही आपको यहाँ पर इसकंदर recline करने का भी provision दिया गया है इसकंदर जो fabric का यूज किया गया है जो कि काफी durable है यहाँ पर आपको पसीना वगएरा नहीं आएगा आप किसी भी तरह के मौसम के अंदर गाड़ी को run करते हैं तो आपको यहाँ पर काफी comfort देखने के लिए मिलता है और दोस्तों नाइट के समय में आप अपनी गाड़ी की चावी को सही जगे पर properly लगा पाए तो इसके लिए यहाँ पर आपको इसके अंदर illumination भी देखने के लिए मिलता है जिससे कि आप इजिली अपनी गाड़ी के अंदर अपनी की को insert कर पाते हैं अब दोस्तों बात करते हैं गाड़ी के suspension की तो गाड़ी के साथ में आपको आगे की साइड में पेराबॉलिक लीफ स्प्रिंग सेस्पेंशन प्रवाइट किये गए है और पीछे की साइड में यहाँ पर आपको काफी मजबूत जो है लंबी trip को cover कर पाते हैं साथी दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे हैं आपका 25 लीटर का जो है इसके अंदर add blue भी दिया गया है और यहीं पीछे की साइड में आप देख सकते हैं इसका exhaust after treatment unit जिससे की हमारी गाड़ी जो है जिससे की कभी आपको कोई ऐसा सामाल लेके जाना है कि उसको टाई करना है तो आप इजली कर सकते हैं काफी मजबूत जो है इसकेंदर चैसिस प्रोवाइट किया गया है जिसकी अगर हम ठिकनेस की बात करें तो साथ मोटाई वाला यहाँ पर आपको लेडर टाइप का जो ह काफी डूरेबल होता है तो दोस्तों अवराल हमने गाड़ी की सारी बाते कर ली है अब गाड़ी का जरा हम पीछे का लोग आपको दिखाएं तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको काफी बड़े लेटर्स के अंदर टाटा की दिखाई देती है और यहीं पर आपको देख कर लें क्योंकि इनके सेंस में आने के बाद में के अंदर बीप साउंड बसता है और आपको पता चलता है कि पीछे कहीं कोई है तो नहीं साथी दोस्तों आपकी सेफटी को इनेंस करने के लिए यहाँ पर लोवर बंपर भी दिया है तो दोस्तों इस तरह की यह गाड़ी है जहाँ पर आपको काफी सांदार्ट टेल लेंप दिये गए हैं आगी के हेडलाइट हमने आपको बताई दिये थे आपका इसपेर वील यहाँ पर दिया गया है जिसको निकालना और दुबारा से लोड करना काफी एजी है क्योंकि यहाँ पर आपको एक इसका जो टूल दिय जाता है उससे आप इसको रोटेट करेंगे आपका स्पेर नीचे हो जाता है और दोनों ही साइड में आपको यहाँ पर गार्ड रेल दिये हैं जिससे कि आपकी गाड़ी के अंदर साइड से पीचे से कहीं से भी कोई टू वीलर या अन्वांटेड चीज एंट्री नहीं ल दोस्तों, अब बात करते हैं इसके मेल काफी आसान होता है क्योंकि यहाँ पर आपको जो तेस के देड के द्वारा कैले है, आप इसको इस हंडल के दवारा अकेले ही टिल्कर서ते हैं यहाँ पर आपको 4-cylinder BA6 engine दिया गया है जो कि 5,000, 5cc का engine है और इस engine से दोस्तो आपको 180 HP की पावर और 590 NM का बैथरीन तॉर्प जो है मिल जाता है गाड़ी के साथ में दोस्तों अगर हम clutch plate की बात करें तो 352 mm diameter के single clutch plate का इस्तेवाल किया गया है जो कि clutch booster की साथ में रहेगा और इस engine के साथ में दोस्तों आपको बहतरीन फ्यूल efficiency और पावर यहाँ पर मिल जाती है तो पाफी silent engine आपको मिलता है गाड़ी के साथ में जहां पर आपको 66 speed transmission गाड़ी के साथ में प्रवाइड किया गया है तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ Tata के इस नई truck Tata Ultra T18 के बारे में इस वीडियो के अंदर मैंने आपको तमाम सारी जानकारियां दे दी है उमीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगा पसंद आया है तो लाइक करिएगा पहली बार हमारे चैनल पर आये हैं तो subscribe करना ना भूले इस जानकारी को आप अपने दोस्तों तक आवश्य पहुचाए क्योंकि इस तरह की जानकारी आपको बहुत कम देखने के लिए मिलती है तो फिल मिलेंगे किसी ऐसे ही वीडियो के अंदर तब तक के लिए जैहिन जै भारत